गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा, आज हम नया टॉपिक पढ़ेंगे परिसर्ग, कारक के चिन्ह। जैसे बेटा आपके पास एग्जाम्पल दिए गए हैं, नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए। पंछी को घर को लौटेंगे, को क्या लगा है यहाँ पे? कारक का चिन्ह। अपने बिस्तर में पड़े हुए हैं, धरती के रोशनदानों से चोरी चोरी झांकेंगे। अब देखो कारक के चिन्ह होते क्या हैं। इन वाक्यों में संज्ञा शब्दों का क्रिया से संबंध बताने के लिए संज्ञा शब्द कौन से हुए? पंछी, घर, क्रिया, लौटेंगे। ठीक है, इनका आपस में संबंध बताने के लिए कुछ चिन्हों का, चिन्हों जैसे को, में, के, से, का प्रयोग किया जाता है। इन्हें हम क्या कहते हैं? परिसर्ग। परिसर्ग या कारक के चिन्ह। दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि जब वाक्य में संज्ञा और क्रिया का आपस में रिलेशन बताया जाता है या संबंध बताया जाता है और जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उनको क्या कहते हैं? कारक के चिन्ह। देखो बेटा, इसमें दिया है बच्चे छांव में खेलेंगे। खेलेंगे क्या हो गया? काम करना। करने वाले क्या होंगे? बच्चे। सभी बच्चे सो जाएंगे। जाएंगे क्या है? क्रिया है या काम। करने वाले पेड़। सूरज ने बीजों को उठाया। उठाया क्या हो गया? क्रिया। और करने वाले सूरज। वाक्य में जिस संज्ञा या सर्वनाम पद से क्रिया के करने वाले का पता चलता है उसको क्या कहते हैं हम? कर्ता कारक। उसको कौन सा कारक कहते हैं? कर्ता कारक। और इसका चिन्ह क्या है? ने। वाक्य में जिस संज्ञा या सर्वनाम, संज्ञा और सर्वनाम का तो आपको पता ही है कि किसी व्यक्ति, स्थान, जाति, भाव आदि के नाम को क्या कहा जाता है? संज्ञा। सर्वनाम संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले विकारी शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। तो जब संज्ञा या सर्वनाम पद से क्रिया के काम करने वाले का पता चलता है तो उसे क्या कहते हैं? कर्ता कारक। पहले वाक्य में बच्चे खेलने का काम कर रहे हैं, दूसरे वाक्य में पेड़ सोने का काम कर रहे हैं, तीसरे वाक्य में सूरज बीजों को उठाने का काम कर रहा है। इसलिए बच्चे, पेड़, सूरज क्या है? कर्ता कारक है। सूरज कर्ता कारक के साथ ने का प्रयोग हुआ है। कर्ता कारक का चिन्ह है ने। कर्ता कारक के साथ ने का प्रयोग हो भी सकता है और नहीं भी। जैसे पहले और दूसरे वाक्य में ने का प्रयोग नहीं हुआ है।
वैसे ही एग्ज़ाम्पल है बेटा, हवा कहेगी झूम झूम, ये कर्ता कारक के एग्ज़ाम्पल है बेटा, जो फ़र्स्ट चिन्ह है आपका कर्ता कारक है, उसके बारे में बताया है। पंछी घर को लौटेंगे, गैया ने पीठ खुजाई, चंदा चमकेगा, बच्चे छाँव में खेलेंगे। ये बेटा आपका कर्ता कारक है, इसकी प्रैक्टिस करें और इसको अच्छे से अभ्यास करें और देखें कि कहाँ पे कर्ता कारक लगता है और कैसे लगता है। धन्यवाद।